Hello friends, welcome back to this channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे sintex Plastic से जुड़ी हुई एक खबर है, लेकिन उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं मेक श्योर कि सब्सक्राइब करके bell icon को हिट कर लीजिए और demat slash trading account open कराने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। दोस्तों, sintex Industries को भले ही डिलिस्ट करा दिया गया हो स्टॉक एक्सचेंजेस से, लेकिन sintex Plastics में अभी भी ट्रेडिंग आप देख सकते हैं। ट्वेंटियथ मई को 6.15 के लोअर सर्किट के ऊपर ओपन हुआ, four lakh forty eight thousand six hundred eighty one total volume generate हुआ। कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन है 391 करोड़ रुपए। दोस्तों, एक खबर है sintex Plastic से जुड़ी हुई। दोस्तों, sintex Plastic टेक्नोलॉजी की एक सब्सिडरी कंपनी जिसका नाम है सिंटेक्स BAPL करके, जो कि इसको दिसंबर 2020 में इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग्स के लिए एडमिट कर लिया गया था। तो अब दोस्तों खबर ये है कि सिंटेक्स BAPL के अंदर चौवन परसेंट, फिफ्टी फोर परसेंट की हिस्सेदारी जो है आप देख सकते हैं वेलस्पून की तरफ से एक्वायर करी गई है। और यहाँ पे वेलस्पून जो है 54% ही नहीं बल्कि ये 67% तक एक्वायर करना चाहता है इसके अंदर। एक्चुअली में सिंटेक्स BAPL के जो का जो डेट है उसको 67% तक उसके, उसके डेट का हिस्सा जो है वेलस्पून एक्वायर करना चाहता है, ताकि इसके अंदर इसको कंट्रोलिंग राइट्स मिल सके, राइट। क्योंकि अभी वो कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स जो सिंटेक्स BAPL के हैं उनके हाथ में है और यहाँ पे इसको 67% स्टेक चाहिए ताकि ये उसके अंदर कंट्रोलिंग राइट्स ले सके। और इसके लिए 66% लेंडर्स का वोटिंग भी ज़रूरी है इसके फेवर में। तो दोस्तों यहाँ पे जो टोटल एक्सपोजर है यहाँ पे सिंटेक्स BAPL के अंदर जो बैंक्स का वो 3168 करोड़ है, जिसमें से 1127 करोड़ का जो डेट है वेलस्पून जो है ऑफर कर रहा है एक्वायर करने के लिए, राइट। आपको पता होना चाहिए सिंटेक्स BAPL जो है ये plastic manufacturing component, plastic component की मैन्युफैक्चरिंग करता है ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के अंदर, जो कि sintex Plastic का ही एक पार्ट था जिसको डिमर्ज करा दिया गया था बाद में, और इसकी इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग्स चलानी शुरू कर दी गई थी दिसंबर 2020 में, राइट। तो यहाँ पे दोस्तों अगर हम देखें तो अभी तक जो है 1737 करोड़ रुपए जो प्रिंसिपल डेट है उसमें से यानी 54% तक वेलस्पून एक्वायर कर चुका है 546 करोड़ रुपए दे करके। ऐसे समझिए कि 1737 करोड़ रुपए का कर्जा था उसको 546 करोड़ में वेलस्पून ने खरीद लिया है, यानी 54% जो है उसके कर्जे का हिस्सा इसने खरीद लिया है वेलस्पून ने 546 करोड़ रुपए में, और बाकी जो अमाउंट है डिफरेंस का वो हेयर कट है।
समझ रहे हैं? और अभी भी 3168 करोड़ में से अगर हम 1737 करोड़ माइनस करेंगे तो जो रिमेनिंग अमाउंट है वो जो है 46 परसेंट अभी भी हिस्सा है, उसमें से भी वेलस्पन एक्वायर करना चाहता है ताकि इसको कंट्रोलिंग राइट मिल सके। देखिए, कंपनी भले ही इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग से गुजर रही हो, लेकिन अगर उस कंपनी के एसेट्स में दम है, अगर वो एसेट्स आगे चल कर के काम आ सकती हैं किसी के बिजनेस के लिए, तो डेफिनेटली वो उसको लेना चाहेगा। जस्ट लाइक कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड ने sintex Industries के लिए बिड लगाई थी और उसको स्टॉक एक्सचेंज से डिलिस्ट भी करवा लिया, राइट, क्योंकि उसके एसेट्स उसके लिए इंपॉर्टेंट है। कंपनी भले ही इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग से जा रही हो, वो तो अच्छी बात है उसके लिए, क्योंकि उसको हेयर कट ज़्यादा से ज़्यादा बैंकों को दे करके आराम से सस्ते में ख़रीद लेगा। तो यहाँ पे भी कुछ ऐसी ही सिचुएशन है दोस्तों। महा, आप देख सकते हैं Mahatva plastic products and building materials private limited, ये एक होली ओन सब्सिडरी है वेलस्पन की, और इसी ने 1176 करोड़ रुपए के बॉन्ड्स को बेसिकली सेकेंडरी मार्केट से अप्रैल में ख़रीदा था। एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड जो कि वेलस्पन के द्वारा बैक्ड है, इसने भी अनदर 561 करोड़ रुपए के अनसिक्योर्ड लोन्स खरीदे थे आरबीएल और एक्सिस बैंक से और डच बैंक से। और वेलस्पन तो बातचीत में लगा हुआ है बैंक ऑफ बड़ौदा और एसबीआई से, ताकि उनके भी जो एक्सपोजर लोन्स हैं, जैसे 134 करोड़ बैंक ऑफ बड़ौदा का है और 244 करोड़ एसबीआई का है, इन लोन्स को भी वो ख़रीदना चाहता है। अब इस तरीके से अगर ख़रीदेगा तो डेफिनेटली उसका वोटिंग राइट बढ़ जाएगा, लेंडर्स उसको वोट कर देंगे, छाछठ परसेंट से ज़्यादा उसको वोट मिल जाएगा, बस पूरा कंट्रोलिंग राइट sintex bapl के अंदर उसका हो जाएगा। फिर उसको वो चाहे तो जो चाहे वो कर सकता है। बहरहाल sintex B P B, B A P L sintex plastic की ही एक सब्सिडरी कंपनी है, इसीलिए मैंने लगा कि ये खबर आपको पता होना चाहिए। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो लाइक कर सकते हैं एंड टेक केयर।